Hello friends, welcome to Xmart Study YouTube channel. साथियों, आज है 30 जनवरी 2023 और 30 जनवरी को SSC GD के पहले शिफ्ट का पेपर हो चुका है और आज पहले शिफ्ट में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं उन क्वेश्चनों को इस वीडियो में देखेंगे। तो साथियों, वीडियो को सभी साथी लाइक जरूर कर दीजिएगा क्योंकि आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है। और साथियों, जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, इससे आपको सारे क्लासेस की नोटिफिकेशन आएगी। वीडियो अगर अच्छा लगेगा तो अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा। तो चलिए शुरू करेंगे क्लास को। उससे पहले बता दें कि साथियों, SSC GD में 10 जनवरी से लेकर अभी 30 जनवरी तक जितने भी शिफ्टों में पेपर हुआ है और उनमें जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं 100% रियल क्वेश्चन मैंने सारा शिफ्ट का कराया है, चैनल के अंदर आपको मिल जाएगा। इसके अलावा जिस जिस टॉपिक से अभी तक SSC GD में क्वेश्चंस आपके पूछे जा चुके हैं उन सारे टॉपिक को भी मैंने करा दिया है, वो सारे वीडियोस आपको चैनल के अंदर मिल जाएंगे। तो अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो जाके देख लीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं आज के पहले शिफ्ट में जितने क्वेश्चन मुझे मिल पाए हैं आज वो सारे क्वेश्चन को इस वीडियो में देखेंगे। तो देखिएगा सभी साथी, एक क्वेश्चन था हिंदी का कि जिसके आर पार देखा जा सके उसे क्या कहा जाता है। तो साथियों, अनेक शब्दों के बदले एक शब्द आपको बताना था कि जिसके आर पार देखा जा सके उसे क्या कहा जाता है। तो आपका राइट आंसर हो जाता साथियों पारदर्शी। एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा, इससे पहले ये पूछ चुका है कि जिसके आर पार न देखा जा सके उसे क्या कहा जाता है। तो आपको यह याद रखना है साथियों कि जिसके आर पार न देखा जा सके उसे अपारदर्शी बोलते हैं, लेकिन आज पूछा गया था जिसके आर पार देखा जा सके उसे क्या कहते हैं, तो पारदर्शी आपका राइट आंसर हो जाता। एक अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि जो साधारण के समान ना हो, इस वाक्य के लिए एक शब्द क्या होगा। तो सिंपल सी बात है कि जो साधारण ना लगे या जो साधारण ना हो या जो साधारण के समान ना हो, इसके लिए एक शब्द क्या होगा, असाधारण। असाधारण आपका राइट आंसर हो जाता। आज अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि जहर का घूंट पीना मुहावरे का अर्थ क्या होता है। तो देखिएगा, जहर का घूंट पीना मुहावरे का अर्थ होता है अपमान सहन करना, या इस तरह से भी आपसे शायद ये क्वेश्चन पूछा गया था कि अपमान सहना या अपमान सहकर रहना किस मुहावरे का अर्थ होता है, तो आपका राइट आंसर हो जाता जहर का घूंट पीना। ठीक है, क्वेश्चन को उलट पुलट के पूछा जाता है बस, और कुछ नहीं। अगला क्वेश्चन एक पूछा गया था साथियों, 2011 की जनगणना कितने चरणों में हुई थी। तो साथियों आपको बता दें कि 2011 में जो जनगणना हुई थी वो 15वीं राष्ट्रीय जनगणना थी और ये दो चरणों में हुई थी, ये आपको याद रखना है। और ये क्वेश्चन जो है फिर से रिपीट किया जाएगा आने वाले शिफ्टों में जिनका पेपर है, ये ज़रूर याद रखना साथियों। और आपको ये आज आंसर करना था कि दो चरणों में, क्योंकि 2011 की जो जनगणना हुई थी वो दो चरणों में हुई थी।
अगला क्वेश्चन एक पूछा गया था साथियों कि नवंबर 2022 तक नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन थे। देखिए यहाँ पर उपाध्यक्ष या अध्यक्ष पूछा गया था, इसलिए मैंने मैं दोनों ही बता देता हूँ। देखो अध्यक्ष तो प्रधानमंत्री होते हैं, ठीक है, और जब से नीति आयोग बना है 1 जनवरी 2015 से लेकर अभी तक अध्यक्ष कौन है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, ठीक है, तो वो तो आपका राइट आंसर हो जाता मोदी जी, ठीक है। लेकिन अगर उपाध्यक्ष आपसे पूछा था तो राइट आंसर हो जाता डॉक्टर सुमन बेरी, ठीक है, डॉक्टर सुमन बेरी आपको राइट आंसर करना था, जो कि तीसरे नीति आयोग के तीसरे उपाध्यक्ष हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है। तो देखिएगा, अगर आपसे आज ये पूछा गया था कि भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है, तो साथियों आपका राइट आंसर हो जाता अनुच्छेद 148। अच्छा, अगर आपसे ये पूछे जाए कि वर्तमान में अभी भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कौन है, तो आप क्या आंसर करोगे? चलिए मैं नहीं बताऊंगा, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए। मैं थोड़ा सा आपको हिंट दे देता हूं, आपको पूरा नाम बताना है, बस उनके लास्ट थोड़ा सा हिंट दे देता हूं कि देखिए जम्मू कश्मीर और लद्दाख जब से अलग हुआ है तो जम्मू कश्मीर के जो पहले जम्मू कश्मीर के जो पहले उपराज्यपाल बने थे वो वही थे। अब कौन थे आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे ये बता दीजिए, ठीक है। और वो अभी वर्तमान में भारत के कौन है? नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक हैं। चलिए कमेंट कर दीजिए कौन है। एक क्वेश्चन पूछा गया था हिंदी का कि सक्रिय का विलोम शब्द क्या होता है। तो साथियों देखिएगा, सक्रिय का विलोम शब्द होता है निष्क्रिय, याद रखिएगा निष्क्रिय आपका राइट आंसर हो जाता साथियों, याद रखिएगा। और विलोम शब्द से बता दें, कल भी मैंने एक वीडियो प्रोवाइड करा दिया है विलोम शब्द का, जिसमें 50 एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है आने वाले शिफ्टों में, और ये क्वेश्चन भी उस वीडियो में आपको मिल जाएगा। उसमें नहीं तो उससे पहले जो 120 क्वेश्चन वाला विलोम शब्द का वीडियो आपको प्रोवाइड कराए हैं, बिल्कुल देख लीजिएगा, उन्हीं वीडियो से आपके सारे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, ठीक है। मुहावरा, पर्यायवाची शब्द, ये सारा मैंने करा दिया है, आपको सब चैनल में मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि माइटोकॉन्ड्रिया में कितनी कोशिका झिल्ली होती है। सिंपल सा क्वेश्चन था साथियों, बायोलॉजी में मैंने कई बार आप लोगों को ये क्वेश्चन पढ़ाया है। देखिए माइटोकॉन्ड्रिया में जो है दोहरी झिल्ली होती है, तो आपके सामने ऑप्शन कुछ इस प्रकार थे। ऑप्शन नंबर ए में आपका एक था, बी में दो था, सी में तीन था, डी में चार था। तो आपको क्या आंसर करना था? जब आपको ये पता है कि माइटोकॉन्ड्रिया में दोहरी झिल्ली होती है, कोशिका द्रव्य की दोहरी झिल्ली है ना, दोहरी झिल्ली से बनी होती है, तो उस हिसाब से आपका राइट आंसर हो जाता दो, क्योंकि ऑप्शन भी इसी प्रकार से था एक दो तीन चार, ठीक है, तो दो आपका राइट आंसर हो जाता। चलिए अगला क्वेश्चन जो है साथियों, एक क्वेश्चन पूछा था ब्रेबोर्न स्टेडियम कहाँ स्थित है। तो साथियों ये क्वेश्चन पूछा गया था कि नहीं, ये आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना, ठीक है, थोड़ा सा डाउट है। तो ब्रेबोर्न स्टेडियम जो है ये मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है, ये आपका राइट आंसर हो जाता। कहाँ स्थित है ये? तो मुंबई में, महाराष्ट्र में, जो कि क्रिकेट का स्टेडियम है।
अगला क्वेश्चन पूछा गया था साथियों कि काठ का उल्लू, काठ का उल्लू मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो देखिएगा इसका आपका राइट आंसर हो जाता महामूर्ख, ठीक है, मूर्ख या महामूर्ख होना, ठीक है, मूर्ख होना या महामूर्ख होना, ठीक है, जो आपका ऑप्शन में था वो आपका राइट आंसर हो जाता। एक समानार्थी शब्द पूछा था आपसे सागर का। देखिए सागर का समानार्थी शब्द पूछा था कि सागर का समानार्थी शब्द क्या होता है। तो देखिए सागर के जो तीन सब प्रमुख समानार्थी शब्द होते हैं वो होते हैं समुद्र, उदय, उदधि और जलधि। इनमें से जो आपका ऑप्शन में था वो आपका राइट आंसर हो जाता। अगला क्वेश्चन पूछा गया था सरहुल कहाँ का त्योहार है? तो साथियों आपको बता दें ये क्वेश्चन अभी तक तीन से चार बार पूछा जा चुका है और अगर आज भी आपसे ये पूछा था तो सरहुल जो है ये झारखंड राज्य का त्योहार है। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, नवंबर 2022 तक नीति आयोग के अध्यक्ष कौन थे? लीजिए क्वेश्चन आ भी गया, तो मैंने अभी आपको बताया कि नवंबर 2022 तक नीति आयोग के अध्यक्ष कौन थे। तो नवंबर 2022 तक नीति आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। मैंने अभी आपको बताया कि नीति आयोग के की स्थापना जो है 1 जनवरी 2015 से हुई है या 2015 को हुई थी और तब से लेकर अब तक जो है भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ही हैं। और नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं? जो प्रधानमंत्री होते हैं। तो नरेंद्र मोदी आपका राइट आंसर हो जाता। अगला क्वेश्चन पूछा गया था मार्शल। देखिए मार्शल नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो साथियों आपको बता दें ये जो मार्शल नृत्य है ना, ये जो ये ये वाला जो नृत्य है साथियों देखिएगा कलारी पयट्टू, ये एक मार्शल आर्ट रूप है और इसी में जो है ना इस नृत्य को प्रदर्शित किया जाता है, आपको याद रखना है कलारी पयट्टू मार्शल, ये मार्शल आर्ट का एक रूप है और ये केरल राज्य से संबंधित है। किस राज्य से? तो केरल राज्य से, ये आपको याद रखना है। देखिए इसके बारे में आपको बता दें तो केरल राज्य से देखिए कलारी पयट्टू मार्शल आर्ट के रूप, रूप को दुनिया का सबसे पुराना मार्शल आर्ट रूप माना जाता है और इसे सभी मार्शल आर्ट की मां के रूप में भी जाना जाता है। आपको याद रखना है केरल राज्य से ये आपका संबंधित है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था मौर्य शासक अशोक की मृत्यु कब हुई थी? तो साथियों देखिए मौर्य शासक अशोक की मृत्यु कब हुई थी, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर सिंपली हो जाता आपका 232 ईसा पूर्व में। कब हुआ था? तो 232 ईसा पूर्व में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका पूछा गया था कपास जूट। देखिए कपास जूट रेशम ऊनी वस्त्र ये किस उद्योग से संबंधित है? तो साथियों कपास जूट रेशम ऊनी वस्त्र, इससे साफ साफ पता चल रहा है कि ये कपड़ा उद्योग से संबंधित होगा। ठीक है, कपड़ा, देखिए कपास जूट रेशम ऊनी वस्त्र ये किस उद्योग से संबंधित है? तो ये कपड़ा उद्योग से संबंधित है, ये आपका राइट आंसर हो जाता। एक क्वेश्चन पूछा गया था आज अगला कि आर के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? तो देखिए आईसीएआर के वर्तमान में अगर अध्यक्ष की बात करें तो साथियों फरवरी 2022 से अभी तक कौन है? तो डॉक्टर त्रिलोचन महापात्रा, ये आपका राइट आंसर हो जाता। अगर आपसे ये पूछा गया था कि आईसीएआर के महानिदेशक कौन है तो आपका राइट आंसर हो जाता हिमांशु पाठक। इन्होंने जुलाई 2022 में ही पदभार ग्रहण किया है, ठीक है, हिमांशु पाठक आपका राइट आंसर हो जाता। तो अगर ये नहीं पूछा था तो आपसे आगे पूछा जा सकता है कि आईसीएआर के वर्तमान में महानिर्देशक कौन है, तो हिमांशु पाठक। वर्तमान में कृषि मंत्री कौन है, ये आप हमें सभी साथी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए। तो चलिए, वर्तमान में कृषि मंत्री कौन है ये मैंने आपसे पूछा है। साथियों इतने ही क्वेश्चन मुझे मिल पाए हैं। इसके अलावा आपसे संज्ञा रिलेटेड भी क्वेश्चन आपसे आज पूछा गया है, क्रिया से भी रिलेटेड क्वेश्चंस आपसे पूछा गया है, ठीक है। इसके अलावा रिक्त स्थान वगैरह ये सब भी थोड़े हल्के फुल्के, मुझे पूरा क्वेश्चन सही से मिला नहीं, इसीलिए मैंने इस वीडियो में ऐड नहीं किया है। रात में जो सेपरेट वीडियो आएगी जिसमें आज के 30 जनवरी के पहले शिफ्ट, दूसरे शिफ्ट, तीसरे शिफ्ट और चौथे शिफ्ट में एक ही वीडियो में कराऊंगा। जैसे कि हमेशा डेली रात में जो है चारों शिफ्ट का एक वीडियो आपको प्रोवाइड कराते हैं, चारों शिफ्ट में पूछे गए सभी प्रश्न एक ही वीडियो में। तो रात वाले वीडियो में मैं सारे क्वेश्चंस को आपको ऐड कर दूंगा, ठीक है, जितने क्वेश्चन पूछे गए थे सभी शिफ्टों में आज चारों शिफ्ट का, तो उस वीडियो को आप लोग जरूर देखिएगा। रात में साढ़े सात बजे के बाद ही वो वीडियो अपलोड होती है, ठीक है। तो साथियों ये वीडियो आपको कैसा लगा है आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपका आज पहले शिफ्ट में पेपर था और आपको क्वेश्चन याद है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कौन-कौन से क्वेश्चंस आए थे। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहें। जय हिंद साथियों, वंदे मातरम।